यदा भूतपृथक् भावम् एकस्थम् अनुपश्यति तथैव च विस्तारं ब्रह्म संपद्यते तदा। अर्थात यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं, जब विवेकवान व्यक्ति विभिन्न भौतिक शरीरों के कारण विभिन्न स्वरूपों को देखना बंद कर देता है और यह देखता है कि किस प्रकार से जीव सर्वत्र फैले हुए हैं, तो वह ब्रह्मबोध को प्राप्त होता है।
अनादित्वात् निर्गुणत्वात् परमात्मायम् अव्ययः। शरीरस्थोऽपि कौन्तेय न करोति न लिप्यते।
अर्थात यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं, शाश्वत दृष्टि संपन्न लोग यह देख सकते हैं कि अविनाशी आत्मा दिव्य, शाश्वत तथा गुणों से अतीत है। हे अर्जुन, भौतिक शरीर के साथ संपर्क होते हुए भी आत्मा न तो कुछ करता है और न लिप्त होता है।
यथा सर्वगतं सौक्ष्म्यात् आकाशं नोपलिप्यते सर्वत्रावस्थितो देहे तथात्मा नोपलिप्यते।
अर्थात यहाँ पर श्री कृष्ण अर्जुन से कह रहे हैं, यद्यपि आकाश सर्वव्यापी है, किंतु अपनी सूक्ष्म प्रकृति के कारण किसी वस्तु से लिप्त नहीं होता। इसी तरह ब्रह्म दृष्टि में स्थित आत्मा शरीर में स्थित रहते हुए भी शरीर से लिप्त नहीं होता।